आज की मेरी रेसिपी है आलू पापड़ी चाट पांच मिनट की रेसिपी है और बहुत जल्दी बनकर ये तयार हो जाती है रेखिए कितनी टेस्टी रेसिपी है कोई भी बना कर ये पांच मिनट में तयार कर सकता है स्वाद के किचन में आप सब का स्वागत है आज मैं बना रही हूँ आलू पापड़ी चाठ जिसको बीना गेस चलाए हम 5 मिनट में तयार कर देंगे और बहुत आसान रेसिपी है अगर आपका घर में कभी भी चाठ खाने का मन करें और अगर घर की बनाई हुई आलू के लिए है और अब हम आलू पापड़ी चाठ के लिए चाठ जो मसाला उता है वो तयार करेंगे इसके लिए मेरे पास बारी कटा हुआ प्याज है उसको एक बाउन में निकाल देंगे और ये हैं बारी कटा हुआ तमठर ये पीशा हुआ बुना हुआ जीरा है वो डाल देंगे तमठर और प्याज के साथ और ये काला नमक हैं वो भी डाल देंगे आदा चमच काला नमक लिया है मैंने और ये मेरे पास मिक्सर सेव है और ये विका जी नमकीन ये भी डाल देंगे आदी डाल रही हूँ और आदी ये डाल देंगे हम नमकीन मिक्सर अभी मेरे पास चाट मसाला है एक चमच ले रही हूँ में चाट मसाला अभी लाश्ट में मैं ले रही हूँ नीमबू आदा नीमबू है इसको हम इसके ओपर डाल देंगे अभी जो सारी चीगजों को मैंने डाला है सारी सामगरी को उसको मिक्स कर लेंगे जो ये पापड़ी है मेरे पास इसके उपर जो ये चाट मसाला मैंने तयार किया है वो एके पापड़ी लेकर उसके उपर एके चमच डाल कर इसको तयार करेंगे हम पापड़ी चाट अब हम इसके उपर थोड़ी सी और नमकीन डाल देंगे इसमें ज्यादा टाइम भी नहीं लगता हैं और घर पे बहुत चल्दी बन जाती हैं अगर कभी बच्चों का चटपटा खाने का मन करें तो यह आप पांच मिनट में तयार कर सकते हैं अभी पांच मिनट की यह पपड़ी चाट बनकर हमारी एकदम तयार है और इसकी ज्यादा मेंनत की भी जरूत नहीं है घर की चीजों से मैंने यह पपड़ी आलू पांपड़ी चाट पांच मिनट में बना कर तयार कर ली है यह देखिए और खाने में भी यह बहुत टेस्टी होती है ज्यादा मेंनत की जरूत नहीं पड़ती है इसी तरह मेरी नहीं नहीं रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें